ये जो आप देख रहे हैं, ये ट्वेल्थ क्लास का इकोनॉमी का बुक है, अर्थशास्त्र का बुक, NCERT का बुक है। तो इसके हिसाब से हम देखेंगे कि चैप्टर वन जो है हमारा, वो है व्यष्टि अर्थशास्त्र। तो व्यष्टि अर्थशास्त्र का परिचय हम देखेंगे चैप्टर वन में, और उसके बाद में वन बाई वन हम चैप्टर ख़त्म करते जाएँगे। वैसे 124 पेज की बुक है, देखते हैं हम इसको किस, कितने मिनट में या कितने घंटे के हिसाब से टारगेट रखते हैं। मतलब 1240 मिनट के हिसाब से अगर साठ को से डिवाइड भी करें हम तो छः दूनी बारह मतलब बीस घंटे के आसपास इस बुक को हम ख़त्म कर देंगे। तो मतलब पर डे के हिसाब से चार घंटे भी अगर हम इस बुक में रीडिंग लगाए तो पाँच दिन में ये बुक ख़त्म हो जाएगी। या बीस घंटे के हिसाब से अगर पर डे हम दस घंटे लगाए तो दो दिन में बुक ख़त्म हो जाएगी। तो देखते हैं हम अभी इसका टारगेट लेके चलते हैं और समझते हैं इसको चीज़ को। देखिए, व्यष्टि अर्थशास्त्र के मूलभूत अध्ययन से आप अवश्य पूर्व रूप से परिचित होंगे। इस अध्याय के आरंभ में आपको व्यष्टि अर्थशास्त्र के और समष्टि अर्थशास्त्र के बीच में अंतर एक सरलीकृत विवरण प्रस्तुत किया गया है, जिसमें आप परिचित होंगे। और आप में जो आगे चल कर के उच्चतर अध्ययन मतलब कि डिग्री वगैरह करेंगे, अर्थशास्त्र में विशेषता प्राप्त करने का चुनाव करेंगे, वे आज समष्टि अर्थशास्त्र के अध्ययन में अर्थशास्त्रियों के द्वारा उपयोग किए जाने वाले अधिक जटिल विश्लेषणों से अवगत होंगे। ठीक है, तो किंतु समष्टि अर्थशास्त्र के अध्ययन के मूल प्रश्न वही रहेंगे। आप पाएँगे कि ये वास्तव में व्यापक आर्थिक प्रश्न है जिनका संबंध सभी नागरिकों से है। क्या संपूर्ण रूप से कीमतें बढ़ेंगी या घटेंगी? क्या संपूर्ण देश और अर्थव्यवस्था के कुछ क्षेत्रों में रोजगार की दशा है बेहतर होगी या नहीं होगी, या बुरी हालात में है? अर्थव्यवस्था अच्छी है या बुरी है, इसे प्रदर्शित करने का संकेतक क्या है? राज्य कौन सा कदम उठाएगा अथवा लोगों की मांगें क्या करेंगे? जब लोग मांग करते हैं तो राज्य को कौन सा कदम उठाना चाहिए, वो सारी चीज़ें हैं। अर्थव्यवस्था की दशा में सुधार किस तरीके से हो, ऐसे प्रश्न हैं जो देश के पूर्ण रूप से सुदृढ़ अर्थव्यवस्था के संबंध में विचार करने के लिए प्रेरित करते हैं। तो समष्टि अर्थशास्त्र में इन प्रश्नों पर जटिलता के विभिन्न स्तरों पर विचार यहाँ पर किया जाता है। इस पुस्तक में हम आपको परिचय यानी कि समष्टि अर्थशास्त्र विश्लेषण के कुछ मूलभूत सिद्धांतों से होगा। यहाँ तक संभव हो सिद्धांतों का सरल भाषा में यहाँ पर वर्णन किया जाएगा। कभी-कभी पाठकों को कुछ कठिनाइयों से परिचय करवाने के लिए प्रारंभिक बीजगणित का प्रयोग भी हम कर सकते हैं। यदि हम किसी देश की अर्थव्यवस्था को संपूर्ण रूप से देखें तो हम पाएँगे कि अर्थव्यवस्था में संपूर्ण वस्तुएँ और सेवाओं के निर्गत के स्तरों में एक संचालन की प्रवृत्ति होती है। उदाहरण के लिए यदि खाद्यान्न के निर्गत में वृद्धि होती है तो आमतौर पर औद्योगिक वस्तुओं के निर्गत भी आ, उसी स्तर से बढ़ता है। औद्योगिक वस्तुओं में विभिन्न प्रकार की वस्तुओं के निर्गत में एक साथ वृद्धि और कमी की प्रवृत्ति होती है। इसी प्रकार से विभिन्न वस्तुओं की सेवाओं की कीमत में साधारणतः एक साथ बढ़ने और घटने की प्रवृत्ति भी होती है। तो भिन्न भिन्न उत्पाद इकाइयों में रोजगार के स्तर को एक साथ घटते और बढ़ते हुए हम देख सकते हैं कि किस तरीके से रोजगार घटता है और बढ़ता है। यदि किसी अर्थव्यवस्था के विभिन्न उत्पादों इकाइयों में समस्त निर्गत का स्तर, कीमत और रोजगार का स्तर एक दूसरे से निकट संबंधित हो तो संपूर्ण अर्थव्यवस्था का विश्लेषण कार्य है अपेक्षाकृत आसान हो जाता है।
उपरोक्त परिवर्तनों की हम बात करें, संबंध में व्यक्तिगत स्तर पर विचार करने के बजाय हम अर्थव्यवस्था के अंतर्गत उत्पादित सभी वस्तुओं, सेवाओं के प्रतिनिधि के रूप में एक वस्तु के बारे में विचार कर सकते हैं। इस प्रतिनिधि वस्तु का उत्पादन स्तर सभी वस्तुओं और सेवाओं के औसत उत्पादन स्तर के अनुकूल ही होगा। इसी प्रकार इस प्रतिनिधि वस्तु का कीमत है, रोज़गार है, रोज़गार स्तर अर्थव्यवस्था के सामान्य कीमत और रोज़गार स्तर को प्रतिबिंबित करता है। तो समष्टि अर्थशास्त्र में हमने सामान्य उस विश्लेषण को सरलीकृत किया है। एकल काल्पनिक वस्तु पर ध्यान केंद्रित करने पर कैसे देश का उत्पादन और रोज़गार के स्तर में इन विशेषताओं को परिवर्तित करता है, जैसे कीमतें, ब्याज दर, मजदूरी दर इत्यादि से हैं। इनमें क्या होता है, हम इसे सरलीकृत रूप में सक्षम हैं। इस तरह उपयोगी तरीके से अध्ययन के द्वारा हम सार प्राप्त करने और उसे अधिसांख्यिक वस्तुएँ, जो वास्तविक वस्तुओं के साथ क्या होता है, जो बाज़ार में खरीदी जाती हैं, बेची जाती हैं, उनके साथ क्या होता है, ठीक है, जो बाज़ार में खरीदी और बेची जाती है, क्योंकि सामान्यतः हम देखते हैं कि जो कीमत ब्याज, मजदूरी और ब्याज लाभ इत्यादि के साथ होता है, कमोबेश वही दूसरी वस्तुओं के साथ भी यहाँ पर होता है। खास तौर पर जब इन गुणों में तेज़ी से बदलाव आना शुरू हो जाता है, इसी तरीके से कीमतें बढ़ती हैं, जैसे मुद्रास्फीति कहा जाता है, और रोजगार उत्पादन स्तर गिरने जाते हैं, जैसे मंदी कहा जाता है। इन परिवर्तनों के संचालन की सामान्य दिशा सभी व्यक्तिगत वस्तुओं के सामान्यतः उसी प्रकार होती है, जैसे कुल मिलाकर अर्थव्यवस्था के लिए समस्त रूप से दिखलाई पड़ती है। तो हम नीचे देखेंगे कभी-कभी इन उपयोगी सरलीकृत से विचलन की ओर जाएँगे और जब हम अनुभव करेंगे कि देश की अर्थव्यवस्था पूर्ण रूप से विभिन्न क्षेत्रों से मिलकर बनती हुई प्रतीत होती है। कुछ निश्चित उद्देश्यों के लिए अर्थव्यवस्था के दो क्षेत्रक, उदाहरणों के लिए कृषि और उद्योग की अंतर्निर्भरता, यहाँ तक कि कीमतों के बीच प्रतिबद्धता और क्षेत्रकों के बीच संबंध, जैसा कि एक प्रजातांत्रिक व्यवस्था में पारिवारिक क्षेत्रक, व्यापारिक क्षेत्रक या सरकार या एक अर्थव्यवस्था को पूर्ण रूप से देखने की अपेक्षा उस देश की अर्थव्यवस्था की कुल चीज़ों को अच्छी तरीके से समझने में हमें सहायता मिलती है। विभिन्न वस्तुओं को छोड़ करके प्रतिनिधि वस्तु पर ध्यान केंद्रित करना सुविधाजनक हो सकता है, लेकिन इस प्रक्रिया में किसी विशेष के विशिष्ट गुणों और अपेक्षा की जा सकती है। उदाहरण के लिए कृषि और औद्योगिक वस्तुओं के उत्पादन की दशाएँ बिल्कुल भिन्न प्रकृति की होती हैं। अर्थात यदि सभी प्रकार की श्रमिकों के लिए एक श्रमिक प्रतिनिधि कोटि को लें तो हम किसी फर्म के प्रबंधक और लेखाकार के श्रम के भेद नहीं कर पाएँगे। अतः इस मामले में वस्तु को श्रम और उत्पादन तकनीक को एकल प्रतिनिधि कोटि के स्थान पर हम विभिन्न प्रकार की वस्तुएँ ले सकते हैं। उदाहरण के लिए अर्थव्यवस्था के अंतर्गत हम उत्पादित सभी प्रकार की वस्तुओं के लिए प्रतिनिधि के रूप में तीन सामान्य प्रकार की वस्तुएँ ली जा सकती हैं, जैसे कृषि वस्तुएँ, औद्योगिक वस्तुएँ और सेवाएँ। इन वस्तुओं के उत्पादन तकनीक और कीमत में अंतर हो सकता है। समष्टि अर्थशास्त्र में यह विश्लेषण करने का प्रयास किया जाता है कि विभिन्न वस्तुओं का व्यक्तिगत निर्गत स्तर, कीमतें और रोजगार का स्तर आदि का निर्धारण कैसे किया जाता है।
यहाँ पर दी गई कुछ चर्चा और व्यष्टि अर्थशास्त्र के अपने पूर्व अध्ययन से शायद आपको यह समझ में आ गया होगा कि समष्टि अर्थशास्त्र व्यष्टि अर्थशास्त्र किस प्रकार से भिन्न है। और संक्षिप्त सार के रूप में देखेंगे तो व्यष्टि अर्थशास्त्र में आपको व्यक्तिगत आर्थिक एजेंट और प्रेरणाओं जिसमें चालित होते हैं, इनकी प्रकृति का उल्लेख मिलता है। ये व्यष्टि जिनका अर्थ होता है छोटा एजेंट है, अर्थात उपभोक्ता जो अपनी रुचि और आय के अनुरूप क्रय करने के लिए वस्तुओं का इष्टतम संयोग का संचयन करते हैं। उत्पादन जो अपने उत्पादित वस्तुओं से अधिकतम लाभ अर्जित करने के लिए अपनी लागत को कम से कम रखता है और वस्तुओं को बाजार में ऊँची से ऊँची कीमतों पर बेचता है। दूसरे शब्दों में अगर हम कहें, व्यष्टि अर्थशास्त्र मांग और पूर्ति के व्यक्तिगत बाजारों का अध्ययन है, जिसमें आर्थिक भूमिका निभाने वाला अथवा निर्णयकर्ता भी व्यक्ति होते हैं। क्रेता और विक्रेता कंपनियाँ भी जो अपने लाभों को अधिकतम करने का प्रयास करते हैं, उत्पादक अथवा विक्रेता और उनके व्यक्तिगत संतुष्टि और कल्याण स्तर पर उपभोक्ता के रूप में बड़ी कंपनी भी इस अर्थ में व्यष्टि होती है। उसे अपने शेयर धारकों के हितों का कार्य करना पड़ता है, जो कि संपूर्ण देश के हित के लिए नहीं होता है। व्यष्टि अर्थशास्त्र के लिए मैक्रो का तात्पर्य बड़ा संपूर्ण देश को प्रभावित करता है, जैसे मुद्रास्फीति अथवा बेरोजगारी का उल्लेख नहीं है। और या फिर मान लिया जाता है कि इसे परिवर्तित नहीं है और व्यक्तिगत क्रेता और विक्रेता बदल सकते हैं। व्यष्टि अर्थशास्त्र समष्टि अर्थशास्त्र के निकट तब आया जब उसे सामान्य संतुलन यानी मांग और पूर्ति का संतुलन अर्थशास्त्र के प्रत्येक बाजार में दिखलाई पड़ता है। समष्टि अर्थशास्त्र में संपूर्ण अर्थव्यवस्था की स्थितियों को संबोधित करने का प्रयास किया जाता है। आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक एडम स्मिथ ने यह सलाह दी है कि यदि प्रत्येक बाजार में क्रेता और विक्रेता अपने निजी हित को ध्यान में रख करके निर्णय लेंगे तो अर्थशास्त्रियों को संपूर्ण देश में धन और कल्याण के बारे में अलग से विचार करने की आवश्यकता नहीं होगी। किंतु अर्थशास्त्रियों ने कालक्रम में अन्वेषण किया और उन्हें आगे देखना होगा। एडम स्मिथ की अगर हम बात करें, एडम स्मिथ को आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक के रूप में जाना जाता है और उस समय वह विषय राजनीतिक अर्थशास्त्र के रूप में जाना जाता था। वे स्कॉटलैंड के निवासी थे और ग्लासगो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर थे। उन्हें दार्शनिक शास्त्र में प्रशिक्षण प्राप्त हुआ और उनकी प्रकाशित पुस्तक जो थी inquiry into the nature and cause of the wealth of nations, जो सत्रह सौ छिहत्तर की पुस्तक है, इस विषय का मुख्य व्याख्यात्मक पुस्तक के रूप में जाना जाता है। और पुस्तक के अनुच्छेद से कसाई, किण्वन और नानबाई के परोपकारिता की भावना से हम भोजन की उम्मीद नहीं करते हैं, बल्कि वे भी स्वयं को स्वार्थ की पूर्ति के लिए ऐसा करते हैं। हम अपनी ज़रूरत की बातें करते हैं, न कि मानवता की। यहाँ तक कि स्वप्रेम और उसकी आवश्यकता के लिए चर्चा नहीं करते, उनकी सुविधा के लिए स्वतंत्र बाजार अर्थशास्त्र की वकालत जरूर करते हैं। स्मिथ से पहले फ्रांस के फिजियोक्रेटस राजनीतिक अर्थशास्त्र के महान विचारक थे। स्मिथ से पहले कौन थे? फ्रांस के फिजियोक्रेटस थे। वो राजनीतिक के फील्ड में राजनीतिक अर्थशास्त्र के महान विचारक माने जाते थे।
अर्थशास्त्र ने पाया कि प्रथम कुछ सवालों में बाजार विद्यमान नहीं रहता है, द्वितीय कुछ अन्य बाजारों में विद्यमान रहता है किंतु संतुलन और पूर्ति का उत्पादन करने में असमर्थ रहता है। तृतीय जो सबसे महत्वपूर्ण अधिकांश स्थितियों में समाज, राज्य और समस्त जनता को कुछ सब महत्वपूर्ण सामाजिक लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए निस्वार्थ रूप से रोजगार, प्रशासन, प्रशिक्षण और स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में कार्य करने का निर्णय लेना पड़ता है, जिसके लिए व्यक्तिगत आर्थिक एजेंटों के द्वारा किए गए व्यष्टि अर्थशास्त्र निर्णयों के कुछ समस्त प्रभावों को परिवर्तन करना पड़ता है। अतः समष्टि अर्थशास्त्र के मूल व्यष्टि अर्थशास्त्र में होता है, हालाँकि बाजार और मांग पूर्ति की व्यक्तिगत शक्तियों के समस्त प्रभावों का अध्ययन करना पड़ता है। यदि आवश्यक हुआ तो इन शक्तियों के परिवर्तन के लिए लक्षित नीतियों का भी प्रयोग यहाँ पर करना पड़ता है। और जब बाजार के बाहर समाज की रुचि का अनुकरण करने के लिए होता है तो भारत जैसे विकासशील देश में इस प्रकार के चुनाव बेरोजगारी को दूर अथवा कम करने अथवा नागरिकों के लिए शिक्षा और प्राथमिक चिकित्सा उपलब्ध कराने के सुशासन प्रदान करने और देश को समुचित प्रतिरक्षा प्रदान करने के लिए इस प्रकार का चयन करना पड़ता है। समष्टि अर्थशास्त्र की दो विशेषता हैं जो संपूर्ण सूची में हम देख सकते हैं, संक्षेप में उसका उल्लेख भी यहाँ पर किया गया है कि देखिए, प्रथम समष्टि अर्थशास्त्र में निर्णायक अथवा आर्थिक भूमिका अदा करने वाले कौन होते हैं। ठीक है, समष्टि अर्थशास्त्र नीतियों का अनुपालन राज्य स्वयं और वैधानिक निकाय जैसे भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड इसी प्रकार की संस्था करते हैं। विधि और भारत के संविधान में जैसा कि परिभाषित किया गया है, ऐसे प्रत्येक निकाय का एक अथवा अधिक सार्वजनिक लक्ष्य का अनुपालन करना होता है, जो लक्ष्य उन व्यक्तिगत आर्थिक एजेंटों के लक्ष्य नहीं होते हैं जो निजी लाभ और कल्याण को अधिकतम करना चाहते हैं। अतः समष्टि अर्थशास्त्र के एजेंट के रूप में व्यक्तिगत निर्णयकर्ता से अलग होते हैं। द्वितीय होते हैं समष्टि अर्थशास्त्र के निर्णयकर्ता क्या करने का प्रयास करते हैं, स्पष्टतः उनको आर्थिक उद्देश्यों से बाहर जाना पड़ता है। जिन सार्वजनिक आवश्यकताओं की चर्चा हमने की है उनमें आर्थिक संसाधनों को परियोजना का निर्णय लेना पड़ता है। इस प्रकार के क्रियाकलापों का लक्ष्य व्यक्ति के निजी हित के लिए नहीं होता है, इनका अनुपालन संपूर्ण देश और उनकी जनता के कल्याण के लिए होता है। अगर हम बात करें आर्थिक एजेंट की, आर्थिक इकाइयाँ, आर्थिक एजेंट से हमारा तात्पर्य उन व्यक्तियों और संस्थाओं से है जो आर्थिक निर्णय लेते हैं। वे उपभोक्ता हो सकते हैं जो यह निर्णय लेते हैं कि क्या और कितना उपभोग करना है, या वे वस्तुएँ और सेवाओं के उत्पादक भी हो सकते हैं जो निर्णय लेते हैं कि क्या उत्पादन करना है, कितना उत्पादन करना है। वे सरकार, निगम, बैंक जैसी संस्थाएँ हो सकती हैं जो विभिन्न प्रकार के आर्थिक निर्णय लेती हैं, जैसे कर्ज करना, कितनी ब्याज दर लेना है, कितना कर लगाना है, वो सारी चीज़ें। समष्टि अर्थशास्त्र का उद्भव किस तरीके से हुआ था? समष्टि अर्थशास्त्र एक अलग शाखा के रूप में उद्भव ब्रिटिश अर्थशास्त्री जॉन मेनार्ड कीन्स की प्रसिद्ध पुस्तक the general theory of employment, interest and money के 1936 के प्रकाशित होने के बाद में हुआ था।
कीन्स ने पहले अर्थशास्त्र में इन चिंतन का प्राबल्य था कि सारे श्रमिकों को काम करने के इच्छुक हैं, उन्हें काम मिलेगा और सारे कारखाने अपनी पूर्ण क्षमता के साथ कार्य करते रहेंगे। विचारों के इस संप्रदाय को क्लासिकी परंपरा के रूप में भी जाना जाता है। ब्रिटिश अर्थशास्त्री जॉन मेनार्ड कीन्स का जन्म जो है अठारह सौ तिरासी में हुआ था। उनकी शिक्षा King's College, Cambridge, United Kingdom हुई थी। बाद में विशेषज्ञों के रूप में नियुक्त हुए थे। प्रथम विश्व युद्ध के वर्षों में तीक्ष्ण विद्वता के अलावा सक्रिय अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक के रूप में भी जुड़े रहे और अपनी पुस्तक the economy economy consequences of the peace की युद्ध की शांति समझौते के भंग की भविष्यवाणी उन्होंने कर दी थी। इनकी पुस्तक general theory of employment, interest and money, जो कि 1936 में बीसवीं सदी के अर्थशास्त्र की महत्वपूर्ण पुस्तकों में से एक है। कीन्स विदेशी मुद्रा के समझदार सट्टेबाज थे। अगर हम बात करें किंतु उन्नीस सौ उनतीस की महामंदी और उसके बाद के वर्षों में देखा गया है कि यूरोप और उत्तरी अमेरिका के देशों में निर्गत और रोजगार के स्तरों में काफ़ी गिरावट आई है। इसका प्रभाव दुनिया के अन्य देशों पर भी पड़ा है। बाजार में वस्तुओं की मांग कम हुई है, कई कारखाने बेकार पड़े थे, श्रमिकों को काम से निकाल दिया गया और संपूर्ण राज्य अमेरिका में उन्नीस सौ उनतीस से 1933 तक बेरोजगारी की दर तीन प्रतिशत से बढ़कर के पच्चीस प्रतिशत, यानी बेरोजगारी की दर की परिभाषा इस प्रकार से की जा सकती है। लो, लोगों की संख्या है जो काम करने के इच्छुक थे किंतु काम नहीं करते थे हैं। लोगों की कुल संख्या जो काम करने की इच्छुक है, काम करते हैं, उससे भाग देकर जो भागफल प्राप्त होता है उसी उस रूप में प्राप्त की जाती है। और देखिए, इस अवधि के दौरान संयुक्त राज्य अमेरिका में समस्त निर्गत में लगभग तैंतीस प्रतिशत की गिरावट आई और इन घटनाओं ने अर्थशास्त्रियों को नए तरीके के अर्थशास्त्र की प्रक्रिया के संबंध में सोचने के लिए प्रेरित किया और यह सच भी है। जिन अर्थशास्त्र में बेरोजगारी लंबी अवधि तक विद्यमान रही है, वहाँ सिद्धांत की प्रकृति और उनकी व्याख्या की आवश्यकता रही है। कीन्स की पुस्तक इस पुस्तक दिशा में प्रयास साबित हुई है और पूर्ववर्तियों के विपरीत हमारा दृष्टिकोण अर्थव्यवस्था में कार्य प्रणाली और विभिन्न क्षेत्रों के परस्पर निर्भरता का परीक्षण करना है और समष्टि अर्थशास्त्र जैसे विषय का उद्भव यहाँ पर हुआ है। उसके बाद में बात करें समष्टि अर्थशास्त्र की वर्तमान पुस्तक का संदर्भ हम देखें तो देखिए, अध्ययन के अंतर्गत इस विषय का एक विशेष ऐतिहासिक संदर्भ रहा है। हम इन पुस्तक में पूंजीवादी देश की अर्थव्यवस्था के बारे परीक्षण करेंगे। पूंजीवादी देश में उत्पादन क्रियाकलाप मुख्य रूप से पूंजीवादी उद्यमियों के द्वारा किए जाते हैं। विभिन्न विशिष्ट पूंजीवादी उद्यम में से एक या अधिक उद्यमी हैं, ऐसे लोग हैं जो बड़े निर्णयों के नियंत्रण का कार्य करते हैं। फर्म उद्यम के साथ जुड़े बड़े जोखिम का वहन करते हैं और वे उद्यम को चलाने के लिए स्वयं की पूंजी का पूर्ति करते हैं, स्वयं पूंजी की पूर्ति करते हैं और वे पूंजी उधार लेते हैं। तो हम देखें, उत्पादन के संचालन के लिए उन्हें प्राकृतिक संसाधनों की आवश्यकता होती है, जिसमें कुछ संसाधनों का उपयोग उत्पादन की प्रक्रिया में होता है, जैसे कच्चे माल, और कुछ स्थायी पूंजी के रूप में जैसे कि भूखंड। उत्पादन के संचालन के लिए मानव श्रम के महत्वपूर्ण अंश की आवश्यकता होती है।
जिसे हम श्रम के रूप में सूचित करेंगे। इन तीन प्रकार के उत्पादनों को में कारकों में पूंजी, भूमि और श्रम की सहायता से निर्गत का उत्पादन करने के बाद उद्यमी उत्पादों को बाजार में बेचते हैं। इससे प्राप्त मुद्रा को संप्राप्ति कहते हैं और संप्राप्ति का कुछ अंश भूमि को उनके उपयोग के लिए अधिशेष के रूप में प्रदान किया जाता है। इसी प्रकार कुछ अंश पूंजी को ब्याज के रूप में और कुछ श्रम की मजदूरी के रूप में प्रदान किया जाता है। शेष संप्राप्ति को उद्यमी की आय कहते हैं, जो लाभ कहलाता है और इस लाभ का उपयोग उत्पादक यानी नई मशीन खरीदने और नए कारखाने लगाने के लिए करते हैं, ताकि इसका विस्तार हो सके और उत्पादन क्षमता में वृद्धि लाने के लिए जो व्यय किया जाता है उसे निवेश व्यय कहते हैं। तो संक्षेप में अगर हम बात करें पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की परिभाषा इस प्रकार दी जाती है कि वह अर्थव्यवस्था जिसमें अधिकांश आर्थिक क्रियाकलापों के अभिलक्षण उत्पादन के साधनों पर निजी स्वामित्व होता है। बाजार में निर्गत को बेचने के लिए उत्पादन किया जाता है और श्रमिकों की सेवाओं का क्रय विक्रय एक निश्चित कीमत पर किया जाता है, जिसे मजदूरी दर कहते हैं, और श्रम का क्रय विक्रय जिस दर पर किया जाता है उसे श्रमिक की मजदूरी कहते हैं। यदि हम उपरोक्त तीन मानदंडों को विश्व के देशों में संदर्भ में लागू कर सके तो हम पाएँगे कि पूंजीवादी देश पिछले 300-400 वर्षों के दौरान अस्तित्व में आए। उसके अतिरिक्त वर्तमान में भी उत्तरी अमेरिका और यूरोप और दक्षिण के रूप में देश की पूंजीवादी देशों की श्रेणी में आएँगे और कई अकाल या अल्प विकसित देशों में खास करके कृषि और उत्पादन का कार्य किसान परिवारों के द्वारा किया जाता है। मजदूरी श्रम का उपयोग कभी कभार होता है और अधिकतर श्रम कार्य परिवार के सदस्यों के स्वयं करते हैं। उत्पादन केवल बाजार के लिए नहीं होता है, उत्पादन का एक बड़ा अंश है परिवार के द्वारा उपभोग में लिया जाता है और किसानों को पूंजी स्टॉक में कोई महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं होती है। अधिसंख्य आदिवासी समाज में भूमि का स्वामित्व नहीं होता है, भूमि का स्वामित्व समस्त जनजाति के पास हो सकता है। तो हमने इस पुस्तक में विश्लेषण प्रस्तुत किया है, वह ऐसे समाज पर लागू नहीं होता है, किंतु यह सच में अनेक विकासशील देशों में उत्पादन की इकाइयों का मौजूद है। पूंजीवादी सिद्धांतों के अनुरूप इस पुस्तक में उत्पादन इकाइयों को फर्म कहा गया है और किसी फर्म के कारोबार का संचालन का दायित्व उद्यमियों के ऊपर होता है और उद्यमी की बाजार से श्रमिक को किराए पर ले जाने ले जा करके उत्पादन प्रक्रिया में नियोजित करता है। इसी प्रकार पर भूमि और पूंजी का भी नियोजन वो करता है। इन आदतों के नियोजन के उपरांत उद्यमी उत्पादन प्रक्रिया का संचालन करता है। उसका उद्देश्य वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन कर, जिसे निर्गत कहा जाता है, बाजार में उनको बेचना और उनसे लाभ प्राप्त करना होता है। इस प्रक्रिया में उसे जोखिम और अनिश्चितता का सामना करना पड़ता है। उदाहरण के लिए वह जिन वस्तुओं का उत्पादन करता है वह ऊँची कीमत पर नहीं बिक पाती हैं, इससे उद्यमी को लाभ में कमी होने लगती है। ध्यान देने वाली बात यह है कि पूंजीवादी देश में उत्पादन के कारक अपनी आय का सृजन उत्पादन की प्रक्रिया और उससे प्राप्त निर्गतों को बाज़ार में बेचकर करते हैं। तो विकसित और विकासशील दोनों ही देशों के निजी पूंजीवादी क्षेत्र के अलावा राज्यों की में उसके अनुरूप एक संस्था होती है। राज्य की भूमिका कानून बनाने, उसे लागू करने और न्याय दिलाने में होती है। कई ऐसे उदाहरण हैं जहाँ राज्य सरकार या राज्य उत्पादन का कार्य भी करता है, कर लगाने का भी और आ, स्कूल कॉलेज भी चलाए जाते हैं। और सार्वजनिक आधारभूत संरचनाओं के निर्माण पर व्यय करने के अतिरिक्त राज्य के द्वारा स्कूल कॉलेज भी चलाए जाते हैं, स्वास्थ्य सेवाएँ प्रदान की जाती हैं। जब हम किसी देश की अर्थव्यवस्था का वर्णन करें तो राज्य के इन आर्थिक प्रक्रियाओं का उल्लेख करना आवश्यक है। राज्य को सूचित करने के लिए सुविधा की दृष्टि से हम आगे सरकार शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। और किस अर्थव्यवस्था में फर्म और सरकार के अतिरिक्त दूसरा बड़ा क्षेत्र होता है उसे पारिवारिक क्षेत्र कहते हैं। और जहाँ परिवार से हमारा तात्पर्य एकल व्यक्तिगत उपभोक्ता जो अपने उपभोग से संबंधित निर्णय और कई व्यक्तियों के समूह उसके उपभोग संबंधित निर्णय संयुक्त रूप से लिए जाते हैं। परिवार भी बचत करते हैं और कर अदा करते हैं। उन्हें इन क्रियाकलापों के लिए पैसे कैसे मिलते हैं? हम जानते हैं कि परिवार में कई लोग होते हैं जो लोग फर्मों में श्रमिकों के रूप में कार्य करते हैं, मजदूरी प्राप्त करते हैं और वे सरकारी विभागों में काम करते हैं और वेतन प्राप्त करते हैं। अन्यथा वे फर्मों के स्वामी भी हो सकते हैं जो लाभ कमाने हैं। तो और फर्मों के उत्पादों को जिस बाज़ार में बिक्री होती है वह सचमुच परिवार की मांग के बिना कार्य कर रही नहीं हो सकती है। इसके अलावा वे भूमि को पट्टे पर देख करके, पूंजी को उधार दे करके भी ब्याज कमा सकते हैं। ठीक है। तो ध्यान देने की बात है कि पूंजीवादी देशों में उत्पादन के कारक अपनी आय का सृजन, उत्पादन की प्रक्रिया और उसके प्राप्त नकद का बाज़ार में बेचकर करते हैं। विकसित और विकासशील देश दोनों के देशों के निजी पूंजीवादी के क्षेत्र के बाज़ार राज्य में उनके अनुरूप संस्था होती है। राज्य की भूमिका कानून बनाने, लागू करने और न्याय दिलाने में होती है। ठीक है, किसी भी अर्थव्यवस्था में फर्म और सरकार के अतिरिक्त दूसरा बड़ा क्षेत्र होता है उसे पारिवारिक क्षेत्र कहते हैं। तो ये भी हमने पढ़ लिया। तो यहाँ पर हम देखें, अभी तक हमने अर्थव्यवस्था के प्रमुख घटकों का उल्लेख किया है, लेकिन विश्व के सारे देश बाहरी बाज़ार भी करते हैं, व्यापार भी करते हैं। बाहरी क्षेत्र हमारे अध्ययन का चौथा महत्वपूर्ण क्षेत्र है। वहाँ पर क्षेत्र से बाज़ार या व्यापक तीन प्रकार से हो सकता है। जब कोई देश अपनी घरेलू वस्तु विश्व के अन्य देशों में बेचते हैं तो उसे निर्यात कहते हैं। जब कोई देश विश्व के अन्य देशों से वस्तुएँ खरीदता है तो उसे आयात कहते हैं और आयात और निर्यात के अलावा दूसरी तरफ़ से विश्व के अन्य देशों जैसे कि देश की अर्थव्यवस्था को प्रभावित करते हैं। किसी देश की अर्थव्यवस्था में विदेशी पूंजी का भी प्रभाव हो सकता है, अर्थात कोई देश विदेशी की भी पूंजी का निर्यात कर सकता है। तो यहाँ पर हम देखें, समष्टि अर्थशास्त्र में किसी अर्थव्यवस्था के समस्त आर्थिक परिवर्तनों पर विचार किया जाता है। इनमें से उन विविध अंतर संलग्नाओं की चर्चा होती है जो अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों का उत्पादन करते हैं और इन्हीं कारणों से समष्टि अर्थव्यवस्था में भिन्न होता है, जैसे किसी अर्थव्यवस्था के खास क्षेत्र में कार्य प्रणाली परीक्षण है यहाँ पर किया था। अर्थव्यवस्था अन्य क्षेत्रों को एक समान मान लिया था। समष्टि अर्थशास्त्र का एक अनुभव एक पृथक विषय के रूप में 1930 में कीन्स के कारण हुआ था। महामंदी में विकसित देशों को गहरा धक्का लगा था। कीन्स को अपनी पुस्तक लिखने की प्रेरणा मिली और इस पुस्तक में हर प्रयास पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की कार्यकारिणी का अध्ययन करना है। अतः विकासशील देशों की अर्थव्यवस्था को पूर्ण रूप से शामिल करना संभव नहीं है। समष्टि अर्थशास्त्र में अर्थव्यवस्था को परिवार, फर्म और सरकार और बाहरी क्षेत्र इन चार क्षेत्रों के सहयोग से देखा जा सकता है। ठीक है, बाकी क्वेश्चन है मतलब बाकी जो ऑडियो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो हमने देखा यहाँ पर कितने चैप्टर क्वेश्चन देखें हम थोड़ा सा।